एक बार लोहा और सोना आपस में बातचित कर रहे थे तब सोने ने स्वाल किया कि तू लोहा है और मैं सोना हूँ इसी बीच दोनों के बीच बातचित सुरूई तब ही सोने ने कहा अरे लोहा सुनार मुझे भी पीटता है तब मेरे अबूसन बनाई जाते हैं और तुझे भी पीटते हैं तब तू काम में आता है लेकिन जब मुझे पीटा जाता है तब किसी को पता भी नहीं चलता मेरी बिल्कुल आवाज नहीं आती है लेकिन जब तुझे पीटा जाता है तो बहुत दूर दूर तकवा जाती है ऐसा क्यों है? इस पर लोहे ने बहुत सुन्दर जवाब दिया तुझे पीटने वाला तो लोहा है और वो तेरी जाती का नहीं है लेकिन मैं तो लोहा हूँ और मुझे पीटने वाला भी लोहा ही है और जब अपना अपने को पीटता है ना तो बहुत दर्द होता है तब लोहे ने कहा उस दर्द को सहन करना बहुत मुस्किल होता है वो दर्द सहन नहीं होता है इसलिए मैं इतना चिलाता हूँ उस पर सोना चुप हो गया दोस्तो जब जिन्देगी में खुद के लोग दोस्त देते हैं ना तो बहुत बुरा लगता है दूसरे चाहे कुछ भी बोले लेकिन जब खुद के बोलते हैं तो बहुत दर्द होता है दूसरे लोग हमारे साथ में खड़े नहीं हो तो कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन जब अपने साथ में खड़े नहीं हो तो बहुत परक पड़ता है तब दर्द होता है